हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने study channel study with at the rate P में। आज हम हिंदी के लकार धातु रूप इसके बारे में जानेंगे। तो पहले धातु रूप, धारू, धातु रूप को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? कॉन्जुगेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉन्जुगेशन। तो लकार जो धातु रूप है वो पाँच होती हैं। एक तो होती है लट लकार, दूसरी होती है लट लट लकार, तीसरी होती है लंग लकार, चौथी होती है लोट लकार और पांचवी होती है विधिलिंग लकार। तो लकारें कितनी होती हैं? पाँच। सबसे पहले लट लकार। लट लकार को हम वर्तमान काल कहते हैं, इंग्लिश में इसे हम प्रेजेंट टेंस कहते हैं। लट लकार जो है इसे भविष्य काल कहते हैं, इसे हम इंग्लिश में फ्यूचर टेंस कहते हैं। लंग लकार को भूतकाल कहते हैं, इसे इंग्लिश में पास्ट टेंस। लोट लकार आज्ञार्थक के रूप में होगा इसका उपयोग, इंपरेटिव सेंटेंस में इसका उपयोग किया जाता है। विधिलिंग लकार चाहिए के अर्थ में इसका उपयोग होता है और इसे इंग्लिश में ऑप्टेटिव सेंटेंसों में यूज किया जाता है। सबसे पहले ध्यान रखना, ये लास्ट में यदि किसी भी किसी भी लकार में धातु रूप में लास्ट में ये वाले आ जाए शब्द, लट लकार की पहचान होती है ती, तह, अंति, सी, थह, थ, आम, आवाह, आमा आ जाए तो ये लट लकार में होंगे, भविष्य वर्तमान काल में होंगे। और यदि लास्ट में यदि इस्यति, इस्यता, इस्यन्ति, इस्यस, इस्यथा, इस्यत, इस्याम, इस्यावा, इस्यामा करके आ जाएं तो ये लट लकार की, लट लकार भविष्यकाल की पहचान होगी। यदि आ से वाक्य स्टार्ट हो, आ से स्टार्ट हो और ता पर कहता हो, त, ताम, अ, न, अह, तम, त, अन, आव, आम करके खत्म हो तो वो भूतकाल और लंग लकार का होगा। और यदि तू, ताम, अंतु, अ या ही कह सकते हैं, तम, त, आन, आव, आम करके स्टार्ट खत्म हो तो वो लोट लकार आज्ञार्थक का होगा। ऐसे ही यदि, ऐसे ही यदि एत, एताम, एयु, ए, ए, एह, एतम, एत, एयम, एव, एम करके लास्ट पे समाप्त हो तो वो विधिलिंग लकार के अर्थ में होगा। जैसे, जैसे कोई सेंटेंस दे रखा है, ध्यान देना, जैसे कोई दे रखा है, सब, सबसे पहले हम चेक करते हैं, जैसे कोई दे रखा है तिस्यताम, पूछ दें, पूछ दें कि तिस्यताम, हम लिख दें तिस्यताम, जैसे तिस्यताम, जैसे, जैसे दे रखा है, हम सेंटेंस बोल दें तिस्यताम, पूछे तिस्यताम ये किस लकार में, किस धातु रूप में होगा, तो ये पहले स्था मतलब तिष्ठत वाले में होगा, बैठने वाले में होगा, बैठने वाले। और तिस्यताम लास्ट में क्या आया है, ताम, ताम आया है, तो ताम किस में है पहले चेक करते हैं।
ताम है इसमें, कौन सा है? लंग लकार। किसमें है? लंग लकार में है। तो हम यहाँ पर लंग लकार में लिखेंगे ताम। ध्यान देना, ताम है तो ताम किसमें होगा? ताम इसमें भी है, समझना, ताम इसमें भी है और ताम इसमें भी है। अब ये समझना है, हमने कहा था इसमें आ से स्टार्ट होगा तो लंग लकार होगा, तो ये ताम यहाँ पर इसमें आ से स्टार्ट नहीं होगा तो लकार कौन सी होगी? लोट लकार। कौन सी लकार होगी? लोट लकार, लोट लकार होगी। और कौन सा वचन होगा? द्विवचन। कौन सा होगा? द्विवचन। प्रथम पुरुष का द्विवचन। प्रथम पुरुष का कौन सा होगा? द्विवचन। प्रथम पुरुष द्विवचन होगा, द्विवचन होगा। ये तिष्ठताम जैसे। और यदि हम पूछ दें, ऐसे ही कह दें पिबता, ऐसे पूछ दें हम पिबता, पिबता में पूछ दें पिबता में कौन सा होगा? तो पिबता में कौन सा होगा? तो ये पिब धातु होगी। कौन सी होगी? पिब धातु। धातु कौन सी होगी? पिब धातु। इसमें तिष्ठत धातु होगी, बैठने वाला। इसमें कौन सी धातु होगी? तिष्ठत धातु होगी। इसमें पिब धातु होगी। और तह लास्ट में क्या आया है? ता। ता किसमें है? इसमें। कौन सा है? लट लकार। तो ये लट लकार में होगा। तो पहले लकार कौन सी होगी? लट लकार, लट लकार। फिर इसके बाद में प्रथम पुरुष, प्रथम पुरुष में है और द्विवचन में है, तो क्या होगा? ये प्रथम पुरुष होगा, प्रथम पुरुष और द्विवचन में होगा। ऐसे ही हम पूछ दें, ऐसे ही हम पूछ दें कि करोमि किसमें होगा? पूछ दें करोमि, करोम पूछ दें। यदि हम पूछ दें कि करोम के, करोम का लिखो, तो करोम जो है क्र धातु है। करोम क्या होगा? कौन सी धातु होगी? क्र धातु होगा। तो लास्ट में मी आया है, करोमि, ओम, ओमी, ओमी करके आया है, तो ये किसमें होगा? तो सबसे पहले ये किसमें होगा? ये ओमी किसमें आता है? सब चेक करेंगे तो मी किसमें आता है? करोमि ओम करके, तो ये इसमें आता है, लट लकार में आता है। इसमें आता है, लट लकार में आता है। लट लकार में कौन सा है? उत्तम पुरुष है, एक वचन। तो पहले लिखेंगे ये लट लकार है और कौन सा है? उत्तम पुरुष है और एक वचन है। तो ऐसे ही जानेंगे तो ये याद रखना, ये इनकी लास्ट की ट्रिक है याद रखने का। शुरू के शब्द याद रखेंगे, शुरू से याद करने के बाद में पहचान लेंगे, लास्ट में जो, लास्ट में जो शब्द आएगा उसी से पहचान लेंगे, ये लास्ट वाला शब्द है, इसे पहचान लेंगे कि कौन सा धातु रूप होगा और कौन से धातु में ये आएगा। ये तो धातु रूप हो गया। अब हम जानेंगे, अब हम जानेंगे यदि विभक्ति पहचानना हो, विभक्ति कौन सी होगी, प्रथमी विभक्ति, द्वितीय, पंचमा, वो कैसे पहचान। अभी विभक्त और विभक्त और वचन देखते हैं। तो विभक्ति के लिए ट्रिक है, ध्यान देना, विभक्ति के लिए ये ट्रिक है, ये ट्रिक लिखी है, ट्रिक याद रखना, ट्रिक क्या है? सुसु न भी, और ये बहुवचन के लिए है, और नितस्य, और ये डंडे के लिए लिखा है, तिस तिस, नितस्य ये नेते, ये एक वचन में है। क्या है? ये नितस्य नेते, और डंडा लगा है एक वचन, ये एक वचन वाले हैं। बहुवचन वाले कौन से हैं? सुतु न भी एक वचन, बहुवचन। इसके ऊपर संख्या रखी सात सात छः तीन, और नीचे क्या रखा है सात पाँच छः चार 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 तीन। ये एक वचन की हैं, ये बहुवचन की हैं। अब ध्यान देना, जैसे हम पूछ दें, और ये अंतिम शब्द होगा, ये लास्ट के अंतिम शब्द होंगी, अंतिम शब्द की पहचान होगी, अंतिम शब्द यदि आए तब। जैसे कोई हमने पूछ दिया, पूछ दिया सरिते, सरिते की वचन विभक्ति लिखो, तो सरिते लास्ट में क्या आया है? ते, ते कितना लिखा है? चतुर्थी, और कितना है? एक वचन। ते है क्या? चतुर्थी एक वचन, तो यहाँ पर चतुर्थी एक वचन हो जाएगा। ऐसे ही लिखा है जगते, तो ते इसमें आया लास्ट में, तो क्या हो जाएगा? चतुर्थी एक वचन। ऐसे लिखा है, समझना। अब यहाँ पर लिखा है जैसे नामना पूछ दिया, तो नामना के अंत में बड़ा आया है, बड़ा आ, तो ये नामना, आज्ञा, आत्माना, आत्मना, ना बड़ा डंडा आया, तो ये क्या है? तृतीया एक वचन के लिए, तो तृतीया एक वचन हो जाएगा। ऐसे भी राजा भी, ए भी, तो ये करके भी करके आया, तो भी के लिए क्या लिखा है? तृतीया बहुवचन, तो ये तृतीया बहुवचन होगा। ऐसे लास्ट में आत्मनि है, राजनी है, राज्ञी है, और सरिति है, त है, इसके लिए दे रखा है सप्तमी एकवचन। सप्तमी देखो ये दे रखा है ना कि नहीं दे रखा, सप्तमी एकवचन, नी करके आ जाए तो क्या होगा? सप्तमी एकवचन होगा, तो यही वाला पार्ट हो जाएगा। आत्मनि, राजनी, निगी करके आ जाए वो क्या हो जाएगा? ती करके दे रखा हो वो भी क्या हो जाएगा? सप्तमी एकवचन होगा। ध्यान रखना, सप्तमी एकवचन होगा। और ऐसे ही सप्तमी एकवचन में जैसे देख रखा है राज्ञी लिखा है, राजन लिखा है, ये तो सप्तमी एकवचन के रूप है। तो यहाँ याद रखना, राज्य भी हो, भी हो, ए भी हो तो तृतीया बहुवचन होगा। निह और निह करके दे रखा हो तो ये कौन सा होगा? सप्तमी एकवचन होगा। क्या होगा? सप्तमी एकवचन होगा। ध्यान रखना, सप्तमी एकवचन होगा। और ये सप्तमी एकवचन में, सप्तमी एकवचन में जैसे ये दे रखा है तो ये जगती लिखा है, यहाँ पर जगती है, तो इति करके होगा, वो भी सप्तमी एकवचन में ही होगा, सप्तमी एकवचन में ही होगा। नी और ती, नी और ती सप्तमी एकवचन ही होते हैं। चतुर्थी एकवचन में और कौन कौन से हो सकते हैं? जैसे सर्वस्य, अस्मय, अस्य, यस्य, अस्य भी होता है, ये चतुर्थी एकवचन होते हैं। तो ये ट्रिक है याद करने की। ऐसे वीडियो ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को, चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए।